अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। डियर स्टूडेंट्स, जैसा कि आप जानते हैं कि KPK का जो Entry Test है ये ETEA के थ्रू कंडक्ट हो रहा है और ETEA की website काफ़ी ज़्यादा एक्टिव है और ख़ासतौर पर उन्होंने अपने social media pages के ऊपर भी काफ़ी लेटेस्ट अपडेट्स वगैरह करते रहते हैं। और इसी सिलसिले में एक बड़ी अहम अपडेट सामने आई है जिसमें ETEA की तरफ से ये अनाउंस किया गया है कि तमाम ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने MDCAT के लिए अप्लाई किया था तो उनकी जो अप्लाइंग processing fee है वो सिर्फ एक हज़ार रुपया चार्ज की जाएगी, जबकि जो रिमेनिंग पाँच हज़ार रुपये हैं वो रिफ़ंड कर दिए जाएंगे। यानी KPK के हवाले से अभी ये खबर है ETEA की तरफ से कि वो इजाफी फ़ीस जो है वो रिफ़ंड करेंगे, सिर्फ एक हज़ार रुपया चार्जेस रखे जाएंगे, जबकि बाकी के जो पाँच हज़ार रुपये हैं वो रिफ़ंड हो जाएंगे। अब चूँकि जिन स्टूडेंट्स ने रेगुलर फ़ीस के साथ अप्लाई किया था तो उनकी फ़ीस तो छः हज़ार रुपये थी, लेकिन अब ये देखना पड़ेगा कि जिन्होंने late fee के साथ अप्लाई किया था, नाइन थाउजेंड रुपीज़ पे किए थे, तो ऐसे केस में डेफिनेटली इन्हें आठ हज़ार रुपये रिफ़ंड होने चाहिए और मेरा ख्याल होंगे भी। लेकिन ये जो मुख्तसर सा notification है इसमें जनरली बताया गया है कि आपके पाँच हज़ार रुपये रिटर्न कर दिए जाएंगे। और MDCAT की फ़ीस वापसी से मुतालिक काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स इंक्वायर भी कर रहे थे, ख़ासतौर पर तब जब ये MDCAT का मामला नेशनल लेवल से provincial level के ऊपर ट्रांसफ़र किया गया, तो काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स को अब ये लग रहा था कि अब उसूली तौर पर MDCAT की जो इजाफी फ़ीस है वो वापस होनी चाहिए, क्योंकि ना तो अब ये टेस्ट जो है वो कंप्यूटर बेस्ड होगा, ना ही ये नेशनल लेवल के ऊपर है, जबकि अब ये टेस्ट जो है वो provincial admitting universities को सुपुर्द कर दिया गया है। तो इससे यानी आप देखें कि PMC के आने से पहले जितनी फ़ीस हुआ करती थी तो फिर उतनी चार्ज होनी चाहिए थी। अब ये वाला जो इनिशिएटिव है ये KPK में ETEA की तरफ से तो ले लिया गया है, लेकिन अभी बाकी यूनिवर्सिटीज़ की तरफ से किसी किस्म का कोई notification सामने नहीं आया है। अब अगर देखा जाए तो KPK में चूँकि तकरीबन 44,000 स्टूडेंट्स ने इस साल MDCAT के लिए अप्लाई किया था, अगर हम एवरेज फ़ी लगा लें कि चलें सब स्टूडेंट्स ने छः हज़ार रुपया ही पे किया था, तो ऐसे केस में जो एक हज़ार रुपया फ़ीस ये रख लेंगे और बाकी की जो पाँच हज़ार रुपये फ़ी इन्हें रिफ़ंड करनी पड़ेगी, तो सिर्फ KPK में ही बाईस करोड़ रुपए की जो अमाउंट है वो स्टूडेंट्स को रिफ़ंड होगी। यानी हर स्टूडेंट जिसने रजिस्ट्रेशन करवाई है तो ज़ाहिर है उनका C N I C number वगैरह या बाकी जो पर्टिकुलर्स होते हैं जिनसे पता चल जाता है कि स्टूडेंट ने फ़ी पे की है और ये registered candidate है, तो उन्हें उनके तमाम जो डॉक्यूमेंट्स वगैरह वेरीफाई करने के बाद फाइव थाउजेंड रुपीज़ रिटर्न कर दिए जाएंगे। तो सिर्फ KPK में ही बाईस करोड़ रुपए की अमाउंट बनती है। और अगर ऐसा होता है कि चूंकि अभी ETEA की तरफ से ये एक पहल कर दी गई है, तो अब UHS के ऊपर भी शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो मेडिकल यूनिवर्सिटी और डो यूनिवर्सिटी, बोलान यूनिवर्सिटी के ऊपर भी बड़ा ज़्यादा दबाव होगा और स्टूडेंट्स की तरफ से बड़ा ज़्यादा एक प्रेशर होगा कि भाई अब ETEA की तरफ से अगर फ़ी रिफ़ंड हो रही है तो इन्हें भी करनी चाहिए। और इस बात के इम्कानात भी हैं कि बाकी की जो provincial admitting universities हैं तो ये भी स्टूडेंट्स को फ़ी रिफ़ंड करेंगी। जिन स्टूडेंट्स ने normal fee के साथ अप्लाई किया था तो उन्हें पाँच हज़ार रुपये रिफ़ंड होंगे और बाकी के जो स्टूडेंट जिन्होंने late fee के साथ अप्लाई किया था तो इंशाल्लाह उन्हें आठ हज़ार रुपये जो है वो रिफ़ंड कर दिए जाएंगे। और अगर ऐसा होता है कि पूरे पाकिस्तान में जितने भी एप्लीकेंट्स हैं उनका जो इजाफी फ़ीस है ये रिफ़ंड होती है, तो इस अगर हिसाब लगाया जाए तो दो लाख दस हज़ार स्टूडेंट्स ने अगर अप्लाई किया था और छः हज़ार रुपये फ़ी पे की थी तो एक हज़ार रुपया वो रख लेंगे और बाकी के पाँच हज़ार अगर वो रिफ़ंड करते हैं तो तमाम पाकिस्तान में जो दो लाख दस हज़ार स्टूडेंट्स की इजाफी फ़ीस जो बनती है ये एक अरब पाँच करोड़ रुपए बनती है। अब यहाँ सोचने वाली एक और बात भी है कि ईटा की तरफ से ये notification जारी हुआ है, तो क्या ये ईटा का अपना इंडिविजुअल डिसीजन है या कि ये PMC की तरफ से फैसला किया गया है? अगर तो PMC ने ये डिसाइड किया है फिर तो तमाम जो admitting universities हैं उन्हें फॉलो करना पड़ेगा और तमाम स्टूडेंट्स को फ़ी रिफ़ंड करनी पड़ेगी। लेकिन अगर ये ईटा का अपना इंडिविजुअल डिसीजन भी है तो भी KPK की तरफ से फ़ी रिफ़ंड के बाद बाकी तमाम प्रोविंसेस के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर होगा। और उसूली बात है, जब एक सूबा फ़ी रिफ़ंड कर रहा है तो फिर बाकियों को भी रिफ़ंड करनी चाहिए, जबकि पेपर बेस्ड टेस्ट में हरगिज़ इतने ज़्यादा रिसोर्सेज इस्तेमाल नहीं होते हैं और ना ही छः हज़ार रुपये किसी तौर पर भी फ़ी जो है ये जस्टिफाइड है। लिहाजा इजाफी अमाउंट जो है बाकी तमाम यूनिवर्सिटीज़ को भी रिफ़ंड करनी होगी। इस सिलसिले में अगर बाकी यूनिवर्सिटीज़ की तरफ से भी कोई फैसला किया जाता है या कोई official notification सामने आता है तो वो भी इंशाअल्लाह आपको बता देंगे। बाकी इस सिलसिले में PMC की तरफ से कोई official notification सामने नहीं आया है और फ़ी रिफ़ंड के हवाले से PMC की तरफ से मुकम्मल खामोशी है। और अगर ऐसा होता है कि PMC की तरफ से notification आ जाता है उनकी official website के ऊपर या किसी भी social media forum पर, तो फिर ये मैंडेटरी हो जाएगा तमाम provincial admitting universities के लिए कि वो स्टूडेंट्स को फ़ी रिफ़ंड करें। बाकी इस सिलसिले में ईटा की तरफ से फ़ी रिफंडिंग के लिए क्या प्रोसीजर इस्तेमाल किया जाता है ये अभी नहीं पता। मुमकिन है कि टेस्ट के रोज़ स्टूडेंट्स को फ़ी रिफ़ंड कर दी जाए, मुमकिन है बैंक के थ्रू आपकी रीपेमेंट हो या शायद कोई और मीडियम यूज़ किया जाए। लेकिन इसमें ये लाजमी तौर पर देखा जाएगा कि जिस स्टूडेंट ने जिस CNIC या बी फॉर्म नंबर के थ्रू रजिस्ट्रेशन करवाई थी, जो जो डॉक्यूमेंट्स यूज़ हुए थे, तो वो डॉक्यूमेंट्स आपको एज अ प्रूफ जो है वो प्रेजेंट करने होंगे और तो ही आपकी जो फ़ी है ये रिफंड होगी। बाकी MDCAT की processing fee की रिफंडिंग के हवाले से जैसे ही कोई फर्दर अपडेट सामने आती है तो वो भी इंशाल्लाह आपके साथ शेयर कर देंगे। इसके अलावा आपको बताते चलें कि काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स FMDC से रिलेटेड इंक्वायर कर रहे हैं, तो मुख्तसर तौर पर मैं आपको इन्फॉर्म कर दूं कि FMDC वाला जो मामला है वो ये कि आज से दो तीन साल पहले तक तो ये होता था कि FMDC में एडमिशन के लिए एक अलग से Entry Test conduct करवाया जाता था। FMDC है Federal Medical and Dental College जो कि इस्लामाबाद में है और ये फेडरल गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन है और ये शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो मेडिकल यूनिवर्सिटी का constituent Medical College है। अब इसमें होता यह था कि इनका अलग Entry Test conduct होता था और जिन भी स्टूडेंट्स ने FMDC में एडमिशन लेना होता था तो उन्हें वो टेस्ट क्वालिफाई करना पड़ता था। लेकिन जैसे ही PMC आई तो PMC ने मना कर दिया कि भाई चूंकि MDCAT national level के ऊपर कंडक्ट हो रहा है तो जहां भी एडमिशन होने हैं तो वो MDCAT की बुनियाद पर ही होने हैं। वो सिर्फ नम्स के हवाले से एक एक्सेप्शन दी गई थी, अदरवाइज FMDC के लिए ना तो पिछले साल और ना ही इस साल कोई अलग से Entry Test conduct नहीं होगा। और इस साल की अगर बात करें तो अगर आपने FMDC में एडमिशन लेना है जहां पर MBBS की टोटल सौ सीटें होती हैं और BDS की पचास सीटें हैं, तो आपको MDCAT का टेस्ट ही देना पड़ेगा। और इसमें एक और इम्पॉर्टेंट बात यह है कि FMDC में पूरे पाकिस्तान से स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं। ये किसी पर्टिकुलर प्रोविंस या रीजन के लिए ये कॉलेज नहीं है, है नो डाउट ये सरकारी कॉलेज है, लेकिन इसमें पूरे पाकिस्तान से स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं और इसमें रिजर्व सीटें होती हैं। पंजाब के स्टूडेंट्स के लिए सीटें रिजर्व हैं, सिंध के लिए हैं, बलोचिस्तान, KPK, AJK, FATA, और इसी तरीके से मुख्तलिफ कैटेगरीज की यहाँ पर रिजर्व सीटें हैं एम बी बी एस और बी डी एस के लिए। तो ऐसे तमाम स्टूडेंट जो इस साल MDCAT का एग्जाम देंगे, चाहे तो आप पंजाब वाला यू एच एस के थ्रू MDCAT दे दें, चाहे आप इस्लामाबाद वाला टेस्ट दे दें, चाहे आप ETEA के थ्रू KPK वाला टेस्ट दे दें, या आप जहाँ भी जिस भी प्रोविंस या रीजन से बिलोंग करते हैं और वहाँ का अगर आप MDCAT का टेस्ट देते हैं तो वो FMDC में एडमिशन के लिए एक्सेप्टेबल होगा। इसके लिए हरगिज़ ज़रूरी नहीं है कि आपने इस्लामाबाद वाला MDCAT ही देना है या किसी पर्टिकुलर रीजन का, किसी भी प्रोविंस का, किसी भी एडमिटिंग यूनिवर्सिटीज़ वाला जो MDCAT है वो काबिल कबूल होगा FMDC में एडमिशन के लिए। फिर इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट बात यह भी है कि FMDC में एडमिशन का तो एक अलग मैटर है, आपने कहीं भी एडमिशन लेना होगा तो आपका जो MDCAT है ये काबिल कबूल होगा। मिसाल के तौर पर अगर आपने सिंध के प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस में एडमिशन लेना है, अब आप ये सोचेंगे जी हमें सिंध वाला MDCAT देना होगा, ऐसा नहीं है। आपने जिस भी प्रोविंस का MDCAT दिया होगा तो आप सिंध के प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस में एडमिशन ले सकते हैं। इसी तरीके से आप किसी भी प्रोविंस के private medical and dental colleges में दाखिला ले सकते हैं, चाहे आपने कहीं का भी MDCAT दिया हो। और रही बात सरकारी मेडिकल एंड डेंटल कॉलेजेस की, तो इसमें चूंकि डोमिसाइल की रिस्ट्रिक्शन होती है और अगर आपने अपने प्रोविंस के अलावा किसी दूसरे प्रोविंस में जाकर जो है वो एडमिशन लेना है वहाँ के सरकारी मेडिकल कॉलेजेस में, तो ये देखना पड़ेगा कि क्या आप वहाँ पर आपके लिए रिजर्व सीटें मौजूद हैं, कोई कोटा सीट्स या रेसिप्रोकल सीट्स वगैरह अवेलेबल हैं, तो ही आप अप्लाई कर सकते हैं। फिर इसके अलावा एक बात ये भी इंपॉर्टेंट है कि अब जिन स्टूडेंट्स ने जिनका डोमिसाइल मिसाल के तौर पर KPK का है, वो टेस्ट इस्लामाबाद में या पंजाब में दे रहे हैं, तो इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं होगा कि जी अब वो आपका टेस्ट जो है वो KPK में वैलिड नहीं होगा, बल्कि आप जहाँ मर्जी MDCAT दे दें, चूँकि आपका डोमिसाइल KPK का है लिहाजा आप पंजाब वाले या इस्लामाबाद वाले MDCAT की बुनियाद पर KPK में दाखिला ले सकोगे। इन दी एंड जो सरकारी मेडिकल कॉलेजेस में एडमिशन के लिए मैटर करेगा वो आपका डोमिसाइल है कि आप किस प्रोविंस से बिलोंग करते हैं, जबकि प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस में तो ऐसा डोमिसाइल की रिस्ट्रिक्शन नहीं होती है, तो वो आप कहीं भी किसी भी प्रोविंस का MDCAT देने की बुनियाद पर आप कहीं भी private medical and dental colleges में एडमिशन ले सकते हैं। और मुख्तसर ये कि आप जहां मर्जी MDCAT दे दें वो all over the country acceptable होगा और सरकारी मेडिकल कॉलेजेस में जो एडमिशन हैं वो डोमिसाइल बेस्ड होंगे। और अभी चूंकि MDCAT provincial level पर कंडक्ट हो रहा है डिफरेंट एडमिटिंग यूनिवर्सिटीज़ की तरफ से, तो अभी एग्जामिनेशन सेंटर के अकॉर्डिंग आपका टेस्ट होगा, यानी आप जिस भी प्रोविंस या रीजन का एग्जामिनेशन सिटी सेलेक्ट करते हैं तो वहाँ के एडमिटिंग यूनिवर्सिटी के थ्रू आपको MDCAT देना पड़ेगा। बाकी ये ज़रूर है कि आपने जिस भी प्रोविंस का एग्जामिनेशन सेंटर सेलेक्ट किया है तो आप उसी प्रोविंस वाला MDCAT ही दोगे, और अगर आप अपना प्रोविंस चेंज करना चाहते हैं तो आपके पास चॉइस है कि आप दो नवंबर तक पोर्टल के थ्रू जो है वो अपना एग्जामिनेशन सेंटर चेंज कर सकते हैं। और एग्जामिनेशन सेंटर चेंज करने के बाद आप जिस भी प्रोविंस का एग्जामिनेशन सिटी सेलेक्ट करेंगे तो वहाँ वाला MDCAT आपको देना पड़ेगा। अब ये इंपॉर्टेंट है कि आप विद इन द प्रोविंस अपना एग्जामिनेशन सिटी चेंज नहीं कर सकते, लेकिन इंटर प्रोविंशियल जो है वो एग्जामिनेशन सेंटर चेंज हो सकता है।